Hello students, welcome to my nurture, मैं हूँ Krishna कैसे हैं सब लोग, मस्त, बढ़िया चलो स्टार्ट करें आज का lecture, ओके आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Hospital and Clinical Pharmacy का Chapter No. 12 है ना, जो की हमारे syllabus के according, last chapter भी है ठीक है, इसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं Medication Error, ठीक है, इसके अंदर दो टॉपिक है Medication Error and दूसरा क्या है Drug Interaction दोनों के ही बारे में हम लोग थोड़ा थोड़ा पहले पढ़ चुके हैं Medication Error को मैंने Journal Pharmacology में भी डिस्कस किया दा अगर वाला पार्ट अच्छे से पढ़ा हुआ है, समझा हुआ है हापे काफी असान रहेगा तुम लोगो पढ़ना और समझना थोड़ी बात है एक्स्ट्रा हैं बस बात बागी बिल्कुल वही सेम है ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को हम लोग तो Medication Error की बात करें हम लोग तो स्टार्ट करेंगे डेफिनिशन हो, तो definition क्या है, Any Error in the process of ordering कोई भी Error हो जाए, और करने में transcribing दवा को देने में transcribing मतलब दवा को समझने में dispensing दवा समझने मतलब transcribing कुछ कह रहा है, falsification कुछ और समझ लिया, dispensing दवा देने में administering दवा को खाने में, कमज्यादा खाली एक समय छोड़के खाया and monitoring, उसको जो monitor कर रहे हैं उसके effect को इन मैंसे कहीं पे भी कोई अगर error हो जाए तो वो medication error के अंदर count होता है simple definition, easy definition ठीक है, एक और definition है थोड़ी सी खतरनाक सी definition जो बच्चों की इजली याद नहीं होती है medication error is defined as any preventable event एक ऐसी घटना जिसको prevent किया सकता है, रोका जा सकता है error को रोका जा सकता है that may cause जो की create कर सकती है और create कर सकती है inappropriate medication use और patient harm या patient को harm हो सकता है medication का inappropriate use हो सकता है while the medication is in the control of healthcare professional जबकि जो medication है वो healthcare professional के control में है patient और consumer के control में है according to National Coordinating Council for Medication Error Reporting and Prevention इसके according definition यह है कि any preventable event that may cause ऐसी कोई घटना जो नुकसान कर सकती है या cause कर सकती है, patient को harm कर सकती है medication का appropriate use कर सकती है जबकि दवाईयां healthcare professional, consumer, patient के control में होती है तो यह definition याद ना करो, यह ज़्यादा अच्छी भी है समझने में मज़ा आता है, इसको तो उपरवली याद कर लेंगा now, medication error can occur throughout the medication use system याने कि throughout the medication use system याने कि डॉक्टर के दवा लिखने से लेकर के उसको पर्चा जाएगा, pharmacist पड़ेगा, समझेगा, दवाईयां देगा, patient खाएगा, वहां तक याने कि डॉक्टर के पर्चा लिखने से लेकर के मरीज की दवाई खाने तक, यह जो पूरा system है कहीं पर भी error हो सकता है such as, कहाँ कहाँ है जैसे कि prescribing a drug, drug को prescribe करने में कोई disease गलत समझ ली upon entering information into computer system जो पर्चे से computer में चड़ा रहे हैं दवाई कोई गलत दवा चड़ा दी गलती से कौनसी? LASA drugs जो होती है जो सुनने में एक जिसी drugs होती है when the drug is being prepared or dispensed जब दवा दी जा रही है, समझाई जा रही है वित्रित की जा रही, बाटी जा रही पेशेंट को or when the drug is given to or taken by patient या जिस समय पेशेंट को दवा खिलाई जा रही है या या पेशेंट खुद से ले रहा है अपने घर पे ठीक है तो तमाम जगे है जहाँ पर error हो सकती है causes क्या है medication error के तो यहाँ पर हम लोगों ने कुछ causes लिये हैं जो generally pharmacist की तरफ से, too many telephone calls ठीक है, अब देखा जो telephone calls pharmacist की तरफ से, बहुत साजी calls आ रहे हैं वो चीज़ों confuse कर रहा है overload, overload बहुत ज़्यादा हो गया too many patient, बहुत ज़्यादा patient हो गया lack of concentration, concentration नहीं है जिससे में दवाई यहां dispense कर रहा है no one available to double check double check करने के लिए अविलिबल नहीं एक वाई दे दी तो दौरा चेक करने के लिए दूसरा इंसान नहीं है staff की shortage है, similar drug names एक जैसे ना में दवाई होगे no time to counsel, patient को counsel करने का समय नहीं, क्योंकि जब counsel करते तो पता चल जाते क्या रहे है, यह दवा तो इसकी मर्च की है ही नहीं, ठीक है illegible prescription क्या कहते है doctor की तरफ से जो writing लिखी गई है वो proper नहीं है, और misinterpretation, misinterpreted prescription, prescription जो लिखा गया उसको misinterpret, गलत समझ लिया गया गलत पढ़ लिया गया, तो यह कुछ causes हैं, तमाम causes और भी है यह जाहता कहीं ना कहीं, यह जो causes हैं, यह फार्मसिष्ट की तरफ से आ रहे हैं ठीक है, patient की तरफ से क्या होते हैं उसका असर एक ही जैसा है, तो डबल हो गया वो तो कई सारी causes हो सकते हैं, आप एक जर्नल मैंने cause दे दिया, जो जर्नली फार्मसिष्ट की तरफ से होते हैं ना, types of medication error, ठीक है prescribing error, omission error, wrong time error, unauthorized drug error, improper dose error, wrong doses form error, wrong drug preparation error, wrong administration or technique error, deteriorated drug error, monitoring error, compliance error, other medications error, अरे सर जी रुख जाओ, रुख गया, ठीक है तो यह कितने हैं, 12 type की है, ऐसे 11 type की होते हैं, यह other type के medication लिख दिया जाता है, उसमें कुछ और आती हैं, देखेंगो उसको तो बारी बारी से इसको फटवर्ट देख लेते हैं, एक एक दो दो लाइन में, definition बहुत ज़्यादा in depth में नहीं जाना यहाँ पर, हमें हर एक का meaning पता होना चीए, and this is the important question यह question कैसा है, important है, तो उसको अच्छे से करते हैं हम लोग प्रिस्क्राइबिंग एरर क्या है, प्रिस्क्राइब, प्रिस्क्राइब कौन करेगा, डॉक्टर, डॉक्टर लिखता है परके को, तो incorrect drug selection डॉक्टर ने गलती से, जो दवा चूज करनी चाहिए, बिमारी के लिए, वो दवा चूज ना करके, कोई दूसरी दवा चूज करी है, doses form, tablet, capsule, syrup, कौन सी dose form लेनी चाहिए थी, वो correct नहीं चूज करी है, कितनी quantity या कौन सा root देना है, concentration कितना देना है, rate of administration और instructions by the physician कुछ गल next scheduled dose, ठीक है, हुआ क्या, failure to administer prescribed drug or dose to the patient before next scheduled dose, अगली जो खुराक्ती उससे पहले वाली जो खुराक्ती वो दी नहीं गई पेशेंट को, या भूल गया, जो भी कुछ हो गया, omission error, omission मतलब हट जाना, delete हो गया, now, wrong time error, deviation from the prescribing timing of an ordered drug, wrong time, simple wrong, गलत समय पे, डॉक्टर ने का दॉक्टर ने का खाली पेट खा रहा है, तुम खाना खाने को बाद खा रहे हो, wrong time, ठीक है, unauthorized drug error, it take place when patient receives a medication without the prescriber's proper consent, उसने proper consent नहीं किया, अच्छा ये दवाई है, fever में आती है का हम, ठीक है, खाली, हो सकता है वो दवाई के कुछ side effect भी हो, proper consent नहीं किया है, pharmacist को या कि खा रहा है, that is, unauthorized, इस हम self-medication भी कह सकते हैं, improper dose form, administration of dose that is greater, overdose or less, sub-therapeutic than the amount prescribed, जो amount दिया गया है, पांसे मजी बोला गया है, खा रहे हो, दोसे मजी, या दोसे मजी बोला गया है, खा रहे हो, पांसे मजी, तो ये improper dose error, dose proper नहीं है, कम ज्यादा खा रहे हो, या कम खा रहे ह Wrong doses form error, administration of drug product in different doses form from that prescribed, मतलब की, डॉक्टर ने कहा, टैबलेट खा नहीं है, तुमने सीरप दे दिया, डॉक्टर ने का सीरप लेना है, तुमने टैबलेट दे दिया, जिस रूप में कहा गया, डॉक्टर ने का injection लेना है, उसी चीज की medicine भी आती है, तो तुमने दबाई injection लगना है, उसका medicine भी आ रही है, tablet भी आ रहा है, ठीक है, paracetamol, syrup भी आता है, paracetamol, tablet भी आती है, तो उनके effects में देरी हो सकती है, ठीक है, प्लस उनके असर में कम ज्यादा हो सकता है, तो इसी लिए wrong doses form error, dose जो बोली गई है, जिस रूप में, tablet तो tablet, capsule तो capsule, syrup तो syrup, वही लेना है, दूसरा नहीं लेना है, wrong drug preparation error, drug product incorrectly formulated or manipulated before administration, example, adding liquid to powder drug, syrup for injection, wrong drug preparation error, drug product incorrectly formulated or manipulated before administration, syrup आते हैं, powder वाले उसमें पानी मिलाया जाता है, उसमें एक level रहता है, तुम लोगो ध्यान होगा, यहां तक एक level रहता है, तो यहां तक हमको पानी मिलाना रहता है, अगर पानी तुमने यहां तक मिलाया या, पानी यहां तक मिलाया, तो क्या होगा, उसका concentration गरबड़ हो जाएगा, इंजेक्शन लगना है, 5 ml का, उसके अंदर 5 ml, 5 ml पानी मिला कर गोल कर लगाया जाता है, तो वो क्या चीजें, proper formulate नहीं होई है, इसका मतलब, उतने ml पानी के अंदर ही वो नहीं कहा रहा है, inappropriate procedure और improper technique in the administration of drug, क्या technique गलत कर दिया, example, administering excessive deep subcutaneous injection, subcutaneous injection, cutaneous में लगना चाहिए, cutaneous की just नीचे, लेकिन हमें बहुत गहरा लगा दिया, इंस्टिलिंग eye drop in the non-affected eye, आख जिसमें दिक्कत थी, डॉक्टर नहीं कहा तो उसी में डालना, तुमनें दोनों में डाल ली, तो ये क्या हो गया, wrong administration or technique, technique गलत हो गई, injection IM था, IV लगा रहे हो, IV है, IM लगा रहे हो, subcutaneous है, उपर लगने तिये, गहरा लगा दे रहे हो, तो technique गलत कर दी, तरीका गलत कर दिया, deteriorated drug errors, deteriorated मतलब होता है, खराब, administration of a drug debt has expired or whose physical or chemical doses form integrity has been compromised, यानि कि जो दवाएं खराब हो चुकी है, या expired हो चुकी है, खराब कैसे हो गई है, कोई injection को गई होते हैं, उनकी seal तूट गई है, तो वो injection खराब हो जाते हैं, उनका फिर use नहीं कर सकते हो, ऐसे injection करें, इस्तमाल हो रहे हैं, कोई injection बना के रख दिया है, तुरण इस्तमाल होना चाहिए, बना के रखा हो है, दो दिन का रखा हो है, उसको फिर नहीं लगा सकते, तो deteriorated drug error, अगर ऐसा करते हैं, तो फिर error होती है, ठीक है, monitoring error, failure to review a prescribed regimen, जो दवाई लिखी आप क्या कर रहे हो, monitor नहीं कर पा रहे हो, for appropriateness or failure to access response to prescribed therapy, ठीक है न, यानि कि कई बार जैसे तुमने देखा होगा, जैसे छोटा था, मैं एक दाहन लेता हूँ, किसी को अगर TV वगरा है, तो डॉक्टर के पास, डॉक्टर उसे हर अपने 10-15 दिन बुलाता है, ठीक है, प् तो monitor किया जारा है लगाता है उसे, अगर वो monitoring में गरवड़ी आ गई, कोई गलत monitoring हो गई, दवाई कम जाता हो गई, तो error create हो जाएगा, compliance error, compliance का मतलब होता है, कि जिस हिसाब से patient को बोला गया, दवाई खाना भाई या, सुवे खाली पेट खाना, फिर नाश्टा के बात खा है, ठीक है, तो जो medication regimen है, जिस तरीके से दवाईयां बता ही गई है, उस हिसाब से अगर patient नहीं खाता है, तो compliance error, other medication error में क्या आता है, जो उपर किसी category में ना गिरे जैसे की, calculation error, डॉक्टर कई बर calculate हिसाब लगाता है, कि अच्छा इतने दिन हो गई ये दवाईयां के, तो इतने दिन में अब याईल डोस चलनी चाहिए, अब ऐसा होना चाहिए, वो कई बर क्या होता है, गरबर हो जाता है, तो calculation error, तमाम इसके अंदर आते हैं, तो mainly तुमको 11 तक जहां रखना है, बारवाईयां एक add कर सकते हो, तो errors मतलब कोई भी ऐसी तरीका, जो उपर हमने परिणाम, consequence मतलब परिणाम, क्या-क्या परिणाम हो सकते हैं, गलत, उसके दवाई दिये जाने के, यानिकी medication error के, the range of consequences, consequence परिणाम का एक बहुत बड़ी range है, from medication error, vary from no notable effect, ऐसा भी हो सकता है कि कोई दवा, दॉक्टर ने गलत दवा दे दी, उसका कोई भी असर ना हुआ हो, या, even death, गलत medication के वएसे कई बार death तक हो जाती है, in some cases it can cause new condition, कई बार एक नई बिमारी जनरेट हो जाती ही, गलत दवा के वएसे, reaction बगरा हो गया, either temporary और permanent, यह तो new, नई condition हुई है, वो temporary हो सकती है, permanent हो सकती है, such as itching, rashes और skin disfigurement, skin खराब सी हो जाती है, अजीब सी हो जात हैं, फबोले से पढ़ जाएंगे, तो यह इसका एक परिणाम है, medication error का, दूसरा, सबसे खतरनाक, the loss of a loved one is devastating, अगर किसी इंसान का प्यारा, कोई इंसान मर जाता है, और वो जितनों का प्यारा होता है, तो सबसे बड़ा नुकसान तो यही होता है, तो देखर यह patient को नुकस हो, और अगर गलती से नुकसान हो गया है, तो क्या doctor को बुरा नहीं लगता है, लगता है बेटा, अगर आप case उठा के देखेंगे, तो even nurses और doctors वो भी guilt में जीते हैं कई बार, देखो जाना, doctors और nurses who inadvertently, मतलब जान करनी, अंजाने में, give the wrong medication to patient, ऐसे doctors और नर्स जिनों ने ग या, गलत medication देते देते रह गए, अचानक सिर्फ mind click कर गया है, near miss, एकदम बाल-बाल बचके यार, दे नहीं जाता है, मैं दे देता तो यह मर जाता, ठीक है, near miss, could suffer from shame, guilt and self-doubt, वो guilt इसे भर जाते हैं कि यार मैं तो जान बचाता हूँ, आज मेरी वे से किसी की जान चली जा अब सुनो, this is referred to as the second victim, इसको हम लोग कहते है, second victim, पहला victim पेशन्ट होता ही होता है, this is the second victim, अगर ऐसा कुछ हो जाए, पेड नर्स या, दॉक्टर के दिमाग में, तो वो भी एक तरगा victim हो गया, उसने जान मुझके नहीं किया, ठीक है, and the effect of this syndrome can be life-threatening, और यह second victim होता है, जिनको यह guilt भर जाता है, इससे भी जान जा सकती है, कैसे देखते हैं, a senior nurse committed suicide, real case है, कहां कहां वो में नहीं बता रहा हूँ, एक senior nurse थी, उसने suicide कर लिया था, after she overdosed a fragile baby, fragile मतलब एक नाजुक बेबी को, उसने overdose दे जी थी, ठीक है, with 10 times more calcium chloride, calcium की overdose तसगुना जाले दे दी थी, उसके death हुई, उसके बाद, इसने, nurse ने खुद suicide कर लिया, इतना guilt में आ गई थी, तो नुकसान patient का नहीं, नुकसान कई बार, nurse और doctor का भी होता है, तो यह consequence परिणाम होते हैं, the patient or patient family member में also pursue personal injury lawsuit, against the healthcare professional for negligence, वो लोग case कर सकते हैं, negligence का, ठीक है, जो patient family होँगा, वो क्या आएगा, against the healthcare professional, उस doctor नर्स के खिलाफ, this can affect the healthcare professional carrier, healthcare professional का carrier बरवाद होगा, इससे, ठीक है, उसका आगे नहीं बढ़ेगा, and probability to revoke his or license, और जहां ता के court कई पर उसका license भी छेन लेता है, एक और नुकसान हुआ, ठीक है, patient or patient family member could also file a personal injury lawsuit, ठीक है, कि मुझको नुकसान हुआ है, केवल healthcare provider पे, on the healthcare provider, यानि कि hospital पे भी कर सकती है, but the healthcare institution where the, यानि कि केवल doctors ही नहीं, not just on the healthcare provider, जिसने health provide करवाई है, यानि कि doctors या नर्स उसको पर ही नहीं बलकि, healthcare institutions where the healthcare provider is employed, जहां पर healthcare provider यानि कि doctor nurse काम कर रहे है, उस संस्था पे भी वो लो case कर सकते हैं, legally hospital could face huge legal counsel and possible settlement cost, तो कई सारे परिणाम हैं, इसके patient को लेकर तो परिणाम है ही है, दूसरे परिणाम भी होते है, medication error के, ठीक है, now, अब यह medication error में कुछ बड़ी, सबसे ज़्यादा complication आता है, वो LASA drug, ठीक है, look alike और sound alike, जो एक जैसी दिखाई पड़ती हैं, देखने में, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कुछ, क्या कहते हैं, medicines हैं यहाँ पर, बात करते हैं, look alike और sound alike, तो क्या हो जाता है, confusing drug names which look alike and sound alike, LASA, जिसका जिक्र मैंने फार्मकलोजी पर भी किया है, it's one of the most common cause of medication error and is of concern worldwide, सबसे ज़्यादा इसी के वैसे दिक्कत है, इसके वैसे medication error सबसे ज़्यादा होती है, और पूरी दुनिया में यह चिंता का विशे है, इस इंक्लूड confusion between non-proprietary name and proprietary names, यानिकी जो non-proprietary names है और proprietary, proprietary सहते हो ना, brand और trademark, जो brand है और एक non-brand name होते हैं, उनके बीच का जो mismatch होता है, कई बार वो clash कर जाता है, बात करेंगे भी देखेंगे यहापर, दा institute for safe medication practice, ISMP, वनमास question, मार कर लें से, ISMP का full form, यह जो ISMP है, पोस्टेड एन 8 page listing, इसने 8 page की एक list बनाई है, medication name pair actually involved in medication error, जो medication क्या है, इस LASA के अंदर आती है, ठीक है न, उसने 8 page की बनाई है, फिलाल हम यहाँ देखते हैं, LASA की कई सारी categories create की गई है, पहली क्या है, similar brand names, different generic composition, brand name same है, बट generic composition, उसके अंदर की दवा, अलग-अलग है, जैसे की, लिवो जिन, लिवो जेन, दोनों का नाम एक जैसे है, brand name same हो गया, लग-बग-लग-बग, लिवो जिन के अंदर लिवो सिट्रजीन है, एंटि अलर्जिक, और इसके अंदर iron है, जो की, ब्रट बनाने में help करेगा, similar brand name, same generic composition, brand name भी same है, लग-बग-लग-बग, एक जैसे हैं, और उनका, क्या है, composition भी, एक ही है, MD और Amidipine, दोनों के अंदर Amidipine पाए जा रहा है, तो कई बार confusion हो सकती है, कि ये या ये, या ये, ये दोनों ही एक ही आदमी को दे दी गई, इस case में क्या है, एक ही लोगों को दी जा सकती है, दवाई, confusion हो सकती है, ठीक है, now similar brand name with additional letter, category 3, almost 500, almost C, 200 plus 200, अब 500 के अंदर क्या Amoxiline है, 200 plus 200 के अंदर क्या Amoxiline प्लस Cloxaciline है, तो दोनों का नाम से हैं है, बस एक additional letter, तो यहाँ पर confusion पैदा हो सकती है, ठीक है, similar brand name of the anti-viet group, similar brand name, एक जैसे brand name Microdox, Microflox, Microdox के अंदर Doxycycline है, Phlox के अंदर Ciprofloxacin है, एक जैसे नाम है, antibiotic के, ठीक है, same drug, different doses form, drug same है, dose अलग-अलग है, Cedrox, tablet 200, 500, Cedroxil है, Cedrox P, है ना, 125, तो Cedrox, Cedrox same है, केवल यहाँ पर क्या है, dose में अंतर आ गया, तो यह अपनी category 5 भी हो गई, अब देखत है, same drug, different release characteristics, drug same है, लेकिन release होने का criteria अलग-अलग है, जैसे कि, अरफ्लोक्स, यह ओफ्लोक्सा सीन है, पेट के अंदर जाके घुलेगी, अरफ्लोक्स, DT, यह dispersible tablet है, है ना, तुरंट, dispersible, इनका release rate दोनों का अलग-अलग होगा, dispersible tablet तुरंट dissolve होती है, है ना, now same brand name, different composition, different country, ठीक है, जैसे कि, मेगडॉक्स, 100 capsule, इसके अरफ्लोक्साइकलीन है, नेपाल के अंदर क्यूमेड बनाता है, मेगडॉक्स, 100 tablet, असिकलोफेनेक है, इंडिया के अंदर फार्मकान जिगनोस बनाता है, अब यहाँ पर सफ़ड़ी दिकत क्या हो सकती है, कि जब एक डॉक्टर अललल कंट्री में जाता है, तो कन्फूजन पैदा हो सकती है, किसी डॉक्टर को बहार से बुला रहे हैं, कि मेगडॉक्स, महाँ पर तो डॉक्साइकलीन है, यहाँ मेगडॉक्स, असिकलोफेनेक है, कि लिए रहे बाते हैं, अब लासा ड्रग, जैनरिक ड्रग पेर, कैट अब उसके बाद, illegible handwriting and incomplete knowledge of drug names, further add to this confusion, अब drug name का proper, आपको idea नहीं है, और अपने writing बे अच्छी नहीं लिखिए, तो further यह जो art category, इनमें और confusion पैदा हो जाएगी, availability of product with similar packaging or labeling, अब look alike, sound alike चल रहे हैं यह, अब look alike, इनकी packing भी अगर तुमने same कर दी and the failure of manufacture, packing same कर दी और failure of manufacture and regulatory authority to recognize prior to approving new product name and packing further increase the medication error, और authorities वगर यह चेक नहीं कर पहा है, कि इस नाम की इस तरह की packing already market है, जिसके अंदर दूसरा content है, और यह भी same नाम और चीज़ बना रहा है, इ अंदर दूसरा content है, confusion बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है ना, तो यह कुछ चीज़े हैं, look alike, sound alike के अंदर जो तुमें समझनी है, और इनके question मान के चलो, lasa का तुमारे अंदर, तीन number से नीचे का question नहीं आएगा, ठीक है, अब इस lasa से बचने के लिए, ठीक है, tall man lettering, tall man lettering का मतलब क्या हो गया, हम लोगों ने पूरे नाम को अलग-अलग तोड़ा, कैसे, simple साब समझा जेता हूँ मैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, इसके अंदर, इस तरीके से, हम लोगों ने क्या किया, नाम को दो पार्ट में तोड़ दिया, एक को capital लिखा, दूसरे क चोटे में लिखा, जिससे की क्या है, टॉल में लेटर से क्या है, जब दवा दिया जाएगा ना, तो एक तो फार्मसेशिक नजर पढ़ीगा रहे, टॉल में लेटरिंग है, मतलब हमें ध्यान रखना है इसका, प्लस प्रनांस करने में अंतर आ जाएगा, जैसे यह है और दवायों में दिक्कत नहीं होती है, ठीक है, जैसे की यहां पढ़ेंगे कार्बो, प्लेटीन, सिस, प्लेटीन, ठीक है ना, एजा, थियो, प्रीन, एजित्रोमाइसिन, अब एजा, थियो, प्रीन, एजित्रोमाइसिन, यह एक साथ पढ़ दूँगा, इसको तोड़ सिर्फ रमान देदो तो किलियर हो गए ठीका न तो यह यह टॉल में लैटरिंग तो यह आए यसम्पी के हिसाब से अलखलंग सोर्स हों था कनेडा में यूएस में है तो यह तुम्हें इस ठीक है जो लासा है look alike sound alike drugs हैं उनमें क्या है हम लोग अपर केस लेटरिंग capital letters का इस्तुमाल करते हैं drug name as differentiation strategy एक रणनीती अपनाते हैं कि दवाईयां हम differentiate कर सकें अलग-अलग जो नाम एक जैसे हैं उनको हम अलग-अलग समझ सकें tolman lettering is a method of applying uppercase lettering to section of look alike sound alike Lhasa drug names to bring attention to their points of dissimilarity ठीक है ओके तो थोड़ा सा यहां पर क्या हो गया है typing problem आई है तो हुआ क्या एक्चुली यह lining फोर यहां set ने हुई है तो मैंने अभी इसको क्या किया है इसको नीचे चलते हैं अगें यहां पर सेम चीज़ है जो यह है यहां पर लाइनिंग की setting नहीं थी तो यह इसकी यहां पर lining की setting में नहीं कर दी है यहां पर वापस यहां पढ़ लेते हैं ठीक है ओके तो if tolmen lettering clear तो होई गया यहां पर कुछ points देखने लिखना किया तुम्हें यहां पर tolmen lettering क्या होता है हमें बचना है लासा जो लासा look alike sound alike drugs जो होती है किस तरीके से हम इनकी वहें सो होने वाले medications error से बचेंगे तो उसमें सबसे बड़ा effective काम कौन करता है tall men lettering तो यहां पर क्या कह रहा है by accentuating accentuating मतलब focus करना जोड देना the point of difference कि दोनों में क्या difference है है न हम उस words को थोड़ tall कर देंगे small कर देंगे application of tall men lettering to a drug name may assist in alerting अब उसमें किया जब letters कम छोटे बड़े होते हैं तो जो healthcare provider alert होया था कि अच्छा यह tall men वाला है तो दिमाग में आता कि हाँ यह tall men वाला है तो यहां मेरे को focus रहना है ठीक है provide that the drug name in question may be confused with another drug name मतलब तुरां tall men letter देख करके healthcare provider सोच लेता कि हाँ यह लासा वाले drugs के अंदर आता मेरे को ध्यान से इसको लिखना है दबाई को now tall men lettering में also assist with name recognition and comprehension by affecting the reader's eye movement अब pharmacist की बात करें जब उसे दबाई देनी है तो जब वो नजर दोड़ाता है ना क्या कर रहा है यहां पर reader's eye movement जब वो नजर दोड़ाता है तो उसकी नजर काम करते है अच्छा capital letter छोटे letter तो दिमाग उसा click करता की दवाई तो match करता है ठीक है तो error होने की संभावनाए कम हो जाती है tall men lettering में also assist the name recognition and comprehension name को पैचानने में और उसे समझने में ठीक है कैसे by affecting the reader's eye movement eye movement होती है था capital letter small letter तो mind में click करती है चीज़े now it use does not rely on characteristics of type such as font or size हम font or size को कम ज्यादा करके tall men lettering को मतलब इस्तमाल नहीं कर सकते मतलब font or size का कोई effect नहीं है सिर्फ capital और small letter का effect है यह नहीं कि हम कोई special font इस्तमाल कर ले उसका कोई भी does not rely ठीक है ना font or size को उपर हम लोग रिलाइ नहीं कर सकते यहां इस font में लिखे या इस size में लिखे it can use in any electronic system हम ये tall men lettering किसी भी electronic system में use कर सकते है that accommodate uppercase and lowercase जिसके अंदर uppercase and lowercase मौझूद होता है ठीक है तो test option के तौर पर जिसके अंदर uppercase lowercase मौझूद है electronic system के अंदर हम उसके अंदर tall men lettering का इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है तो tall men lettering मैंने दिखाया थे उसके example ठीक है जो तुमको अगर और असान वाले मौझूद हो तुम उसके इस्तमाल कर सकते हो now the strategies to reduce medication error तो tall men को तो हम लोगो ने उस तरीके से reduce करना ही कोशिश की बाकी कैसे करें तो बाकी के लिए हमें क्या करना है increase awareness of at risk population मतलब कि हमें तुरंट alert हो जाना है अगर कोई patient pediatric है या geriatric है बच्चा है या बूड़ा है यह अगर patient है तो हमेशा अपने मायन को रिसकी है उनका alert हम बढ़ाएंगे ठीक है जैसे कि LASA pairs है इनकी awareness बढ़ाएंगे tall men lettering इसका इस्तमाल करेंगे double or triple check करेंगे ठीक है avoid abbreviations and nomenclature abbreviated यह नomenclature जो होता है उसका हम इस्तमाल नहीं करेंगे proper medicine का नाम लिखेंगे beware of OTC family extension और labeling मतलब क्या कह रहा है कि OTC family तो यहां पर जहां पर जहां over the counter drug का इस्तमाल करते हैं उसके पूरी leaflet निकलती है हम लोग over the counter drug का इस्तमाल तो कर लेते हैं लेकिन उसके इंस्टक्शन लिखे होते हैं उसको बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं समझते हैं तो जो उसकी labeling है और जो extension जो उसमें extra दिया हुआ है परचा उसको अच्छे से हमें समझना है उसको साबधानी से यूज़ करना है duplicate therapies interaction coordination of care duplicate therapies क्या होता है एक ही थेरपी मतलब same दवाई इस्तमाल कर रहे हैं जिसके effect same होंगे ठीक है therapy नदर एक ही therapy पर double दवाईयों का इस्तमाल हो रहा है क्योंकि दवाईया क्या है मिलती जूलती से हैं यह यूं कहलो कि हमने एक दूसरी दवा दी किसी और चीज़ के लिए एक और दवादी किसी और चीज़ के लिए लेकिन उन दोनों दवाउं का मिल करके एक काम प ताकि further कभी error ना हो root cause of analysis हमें report इसले भी करना है ताकि root cause of analysis हमें मिल जाए कि उसका root cause क्या है educate caregivers जो उसके देखरे करने वाले हैं उनको हम educate करें educate patient patient को भी educate करें कि दवाईयों को किस तरह से लिया जाना है क्या क्या कोता ही नहीं बरत नहीं है otherwise error हो सकती है evaluate error error को evaluate करना evaluate मतलब की detail में जाच पड़ता एक होगे report करना एक होगे evaluate करना क्या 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 evaluate करेंगे failure modes and effect analysis failure mode क्यों हुआ कैसे हुआ किसले हुआ prospective systemic approach to safety फिर उसके साब से हम लोग अपना system में changes लेके आए कि हम यह system next time से थोड़ा से changes कर रहे हैं इससे की error ना हो document process determine how it can fail पूरा document बनाएंगे कैसे फेल हुआ why the fail occur fail कैसे हुआ क्यूं हुआ redesign the process to decrease failure पूरा system था उससे redesign करेंगे कि medicine के prescription से लेकर करके मरीज के खाने तक उस system को अब लोग क्या करेंगे redesign करेंगे कि next time वो error ना हो implement strategy to maintain effectiveness of new process run नीतियां अपनाएंगे कई सारी तरीके अपनाएंगे कि जो नई process लागू कर रहे हैं वो पूरी तरीके से follow हो और फिर उसको audit भी करेंगे कि जो नया process हमने लगाया है क्या वो proper है क्या उसमें अब error हमारे कम हुए है या error हमारे उतने ही है या बढ़ गए है ठीक है ना त strategies to reduce medication error और यह कुछ एक ऐसा टॉपिक है जिसको थोड़ा सा समझ लें तो खुछ से भी point बना करके लिख सकते है ठीक है तो common topic था यह ओके तो यह lecture हमारा खतम हो जाता है बात समझ मारी है notes का link description मिलेगा बिटा revise करते रहो पुराना जो पढ़ लिया है उसको revise करते रहो ठीक है नया जो तुम लोग पढ़ते जारे है उसको add करते जाओ यह नहीं कि हम नया पढ़ेंगे पुराना नहीं पढ़ेंगे या पुरा चाहते हो तो बाद बाकी सारी चीज़ें आपके revision पर टिकी हुई है पढ़ते रहो revise करते रहो all the best